दो महान देश एक बेमिसाल दोस्ती अमेरिका टुआगरा बाया एहमदाबाद 24 फरवरी को UNI की एलतिहासिक मुलाकार इंटरनेशनल महमान का बेसबरी से इन्थजार ट्रेट डील से इनकार फिर भी होंगे कई करार हाउडी मोदी के बाद नमस्टे ट्रम्प आगरा में आगवानी की जोरदार तैयारी ताज महल का दीदार करेंगे जोनाल्ड ट्रम्प वेलकम मिस्टर प्रेसिडेंट जियां ताज महल का देदार करेंगे डोनल्ड ट्रम्प वेलकम मिस्टर प्रेसिडेंट बहुत स्वागत था आप सबी का हमारी खास पेशकश में मैं हो जबार खान पिछले एक साल में दुनिया के दो सबसे बड़े ने था पुर्धान मंतरी नरेंडर मोदी और अमेरिकी राश्टपती डाउनल्ड ट्रम्प के गहरी होती दोस्ती पूरी दुनिया देख रही है 2019 में अमेरिका के हिस्टन में जिस तरीके से मोदी का स्वागत हुआ खुद राश्टपती ट्रम्प मोदी के साथ में चल रहे थे इससे अंदाजा लग गया के दोनों की दोस्ती बेमिसाल है वक्त गुजरने के साथ साथ दोनों की दोस्ती बढ़ती ही जा रही है हिस्टन में जिस तरीके से अमेरिका ने हाउडी मोदी कहा था ठीक उसी तरह 24 फरवरी को अहमदाबाद ट्रम्प को नमस्ते ट्रम्प कहेगा दो दिन ट्रम्प अपनी पतने के साथ में भारत में रहेंगे और इस दौरान वो अहमदाबाद से होते हुए आगरा और फिर दिल्ली आएंगे भारत में ट्रम्प के लिए कई खास तैयारिया के गई है जिससे दो भारत में ट्रम्प के दो दिन सबसे यादगार होने वाले हैं तो मिस्टर प्रेसिडेंट वेलकम जियां दुनिया के दो सबसे शक्तिशाली निता एक बार फिर से मिलने वाले हैं और इस बार देश है भारत जब मोदी और ट्रम्प की महामराकात होगी भारत को ट्रम्प का बेसबरी से इंतजार है क्योंकि अमेरिका में ट्रम्प को तो मोदी की महमान नवाजी करने का मौका मिला और बारी है भारत की ट्रम्प अपनी पत्ने के साथ में भारत में दो दिन रहेंगे और इन दो दिनों में टरंप कई कारिक्रमों में शामिल होंगे टरंप का भारत दोरा कैसा रहने वाला है 24 और 25 फरवरी को टरंप भारत में क्या क्या करेंगे समझे दुनिया के दो शक्ति साली नेताओं की महा मुलाकात एहमदाबाद में मोधी टरंप की सीक्रेट बात दो दिन में तीन शेहर जाएंगे मिस्टर प्रेजिडेंट आगरा को बार बार याद करेंगे मिस्टर एंड मिस्सिस टरंप दुनिया के सबसर शक्तिशाली राष्ट में शुमार अमेरिका के राष्टपती डुनलाल टरंप 24 वर्वरी को भारत आएंगे डुनलाल टरंप और उनकी पत्नी मिलानिया टरंप की ये पहली आधिकारिक भारत यात्रा है डुनाल्ड टरंप 24 और 25 फरवरी को भारत मनहेंगे और इस द्वरान मिस्टर एन मिसिस टरंप सबसे पहले एमदावाद, फिर आगरा और उसके बाद देश की राजधानी दल्ली पहुचेंगे इन दो दिनों के यतियासिक दोरे में एमदावाद से लेकर दल्ली तक टरंप की शांदार खातरदारी होगी जिसमें 24 फरवरी की शाम आगरा बहत खास है आगरा में किस तरह से टरंप और उनकी पत्नी का शांदार स्वागत होगा इसकी एक-एक जानकारी आगे आपको दिखाएंगे लेकिन पहले आपको मिस्टर प्रेजिडेंट डुनाल ट्रंप के भारत दोरे को लेकर जानकारी देते हैं अमेरिकी राश्पती जोनाल ट्रंप 24 फर्वरी को दोपहर 11 बचकर 55 मिनट पर गुजरात के एहमदाबाद एयरपोर्ट पहुचेंगे ट्रंप दो दिन के दोरे में एहमदाबाद आगरा और दिल्ली में रहेंगे 25 फर्वरी को राद 10 बजे ट्रंप दिल्ली से वह सिंगठन के लिए उडान भरेंगे ट्रंप के भारत दोरे से पहले उनकी सुरक्षा के लिए काफिला रहिवार को ही अमेरिका से एहमदाबाद पहुच चुका है चलिए अब आपको ट्रंप का भारत दोरा बताते हैं उनका सड्यूल बताते हैं कब किस वक्त ट्रंप और उनकी पत्नी का क्या प्लान होगा और भारत दोरे में ट्रंप क्या क्या करेंगे 24 फरवरी एहमदाबाद राश्पधी ट्रंप और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी दोपहर को मोटे राकिर के स्टेडियम में नमस्टे ट्रंप का रिकरम को सम्भूरिट करेंगे इस स्टेडियम में एक लाग लोगों के बैठने की शमता है 24 फरवरी आगरा इसी दिन शाम को ट्रंप और उनकी पत्नी मेलानिया आगरा के लिए उडान भरेंगे यहां दोनु महबद के निशानी ताज महल का दीदार करेंगे और तस्वीरें खिचवाएंगे इस द्वरान दोनु करीब एक घंटे तक ताज महल में रहेंगे 25 फरवरी दली ट्रंप और मेलानिया का राश्पती भवन में आधिकारिक स्वागत होगा मात्मा गार्दी को शर्धान जली देने राजगार जाएंगे फिर नरेंद्र मूदी के साथ दिपक्षी वार्ता के बाद साजा वयान जारी करेंगे दोपहर में कारोवारियों से मुलाकात होगी शाम को ट्रंप राश्पती रामनात कोविन से मुलाकात करेंगे और फिर राद 10 मुझे ट्रंप का विशेश विमान एरफोर्स बवन दली से मुसिगटन के लिए उड़ान भरेगा तो इस तरह ट्रंप का भारत दोरा रहने वाला है ट्रंप के इस दोरे को लेकर तैयारिया पूरी हो चुकी है अमेरिकी राश्पती डोनाल्ड ट्रंप के भारत दोरे से कई उमीदे हैं अमेरिका और भारत के बीच दोस्ती को मजबूत करने के लिए ये दोरा काफी महत्पूर माना जो रहा है साथ ही कई ऐसे समझोते भी हो सकते हैं जिससे दोनों देश जमीन से लेकर आस्वान तक और भी मजबूत होंगे भारत और अमेरिका के बीच ट्रेड डील को लेकर लंबे वक्त से बात चल रही है बले ही डोनाल्ड ट्रम्प ने ट्रेड डील को लेकर इंकार कर दिया हो लेकिन नुकलियर कॉर्पूरेशन स्पेस कॉर्पूरेशन के शेत्र में एतिहासिक डील हो सकती है वो एंट्रेट डील को लेकर भारत ने भी कहा कि वो किसी जल्दबाजी में नहीं है हलाकि इन सब के बावजूर भारत अमेरिका का ब्यपार हर साल दस निर्दी की रप्तार से बढ़ रहा है स्पेस कॉर्परेशन के मोर्चे पर भारत अमेरिका का लंबा इतिहास रहा है अर्थ अब्जर्वेशन सेटलाइट और स्पेस की शेत्र में दोनों देश आगे बढ़ रहे हैं जिसमें जॉइंट वरकिंग गुरुफ लगातार बाशीत कर रहा है अब इसरो और नासा मिलकर एक सेटलाइट बनाने पर काम कर रहे हैं जिसका नाम माइक्रो वेव रिमोट सेंसिंग सेटलाइट है इसे 2022 पर लॉंच किया जा सकता है इसलिए डोलान ट्रम्प का ये भारत दोरा कई माईनों में एहम माना जा रहा है और खबरें ये भी हैं कि मोदी ट्रम्प के बीच कुछ सीक्रेट बाते होंगी जिसका असर आने वाले समय में होगा यानि अगर सब कुछ ठीक रहा तो यकीन मानिए 2020 में भारत और अमेरिका का रिस्ता सभी देशों में 21 होगा आगे हम आपको बताएंगे जब ट्रम्प और उनकी पत्नी मेलानिया आगरा में होंगे तो किस तरह से भव्य स्वागत किया जाएगा क्योंकि आगरा में ट्रम्प के लिए मुख्यमंत्री योगी आजे चिनाथ ने खासम खास तैयारियां कर रखी है यहां दोनों देशों के जमीन से लेकर के आसमान तक की मजबूती की कवायत के तोर पर इस मुलाखात को देखा जा रहा है 24 फरवरी को अमेरिका के राश्टपती डॉनल्ड ट्रम्प अहमदाबाद पहुचेंगे शाम को अहमदाबाद से आगरा के लिए रवाना होंगे अहमदाबाद में नमस्ते ट्रम्प के बाद में आगरा में ट्रम्प और उनकी पत्नी ताज महल का देदार करेंगे अब ट्रम्प आगरा में होंगे तो ट्रम्प का श्रांदार स्वागत हो इसके जमेदारी उत्रपरदेश सरकार की होगी और ऐसे में मुख्यमंतरी योगी आदितिनात ने आगरा की खास तैयारी करवा रखी है ताज बहला और उसके आसपास सब कुछ चका चक कर दिया गया है या मुना जी भी स्वच्छ और सुन्दर कर दे गई है जिसे देखने के बाद ट्रम बोलेंगे वाहत आज अमरिकी राश्पती डोनाल्ड ट्रम के दोरे के मदे रिज़र लगबग सभी तैयारिया पूरी हो चुकी है अहमदाबाज से लेकर दल्ली तक ट्रम का जोड़दार स्वागत होगा स्वागत ऐसा जिसे डोनाल्ड ट्रम कभी भूल नहीं पाएंगे लेकिन इन सब के वीच ट्रम का आगरा में बेसवरी से इंतजार हो रहा है भले ही आगरा में ट्रम्प बहुत देर नहीं रुकेंगे लेकिन जो भी वक्त वो आगरा में बिताएंगे उसे यादगार बनाने की खास तैयारिया है 24 फरबरी को अमरीका के राश्पति ट्रम्प और उनकी पत्नी मिलानिया ताज महल देखने आगरा आ रहे हैं ट्रम्प और उनकी पत्नी एहमदाबा से शाम को आगरा पहुचेंगे आगरा में ट्रम्प की खातिदारी में कोई कमी न रह जाए इसके लिए यूपी सरकार हर स्तर पर तयारी में जुटी है ताज महल के पीछे बहने वाली यमुना नदी साब दिखे इसके लिए मतुरा में ही गंगा और यमुना का संगम कराया गया है जिससे आगरा में यमुना के जलिस्तर में इजाफा हो सके आगरा में डुनाल्ड ट्रम्प के आगमन से पहले सडके, फुटपात, सब चमकाया जा रहा है आगरा में बहने वाली यमुना का पानी साब दिखे इसके लिए बड़ी कवायत की जा रही है ट्रम्प के आगरा आने के चलते उत्तर प्रुदेश के सिचाई भी भागने बुलन शहर से यमुना में 500 क्यूसेक पानी छोड़ा है यमुना में गंगा के 500 क्यूसेक पानी छोड़े जाने से ताज महल के पीछे यमुना के आसपास प्रियावरण की स्तिती में तुधार आएगा चुचाई भी भाग की कोशिश है कि 24 फरवरी तक यमुना में पानी का स्तर एक जसा बना रहे क्योंकि इससे नदी में मौझूद गंदे फानी की बद्बू से निजाद मिलेगी ट्रम्प अपनी पत्नी मेलानिया के साथ लगभख एक घंटे तक ताज महल को निहारेंगे इस जोरान यमुना किनारे बने ताज को देखनी के साथ साथ यमुना नदी किनारे का भी जाएजा ले सकते हैं यहां से यमुना को निहारते हुए उसकी गंदगी पर नजर ना पड़े और यमुना साथ सुत्री सुन्दर दिखे इसके लिए यमुना में गंगा का पानी बुलन शहर से छोड़ा गया है ताजनगरी में स्वागत की जबरदस्त तैयारी है चप्पे चप्पे को सजाया जा रहा है इंच इंच की निगरानी रखी जा रही है इसका मुआयना खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदे तिनात ने किया है ट्रम्प के आगरा दौरे को देखते हुए आगरा पुलिस और खूपी अईजन्सिया हाइलेट मोट पर हैं आगरा में हर वो कोशिश की गई है जिससे ट्रम्प का आगरा दौरा यादगार हो सके मैट पैट ट्रीटमेंट से चमके की ताज महल की कबर ताज महल का दीदार करते वक्त ट्रम्प को ताज महल में एक भी दाग नजर नहीं आएगा इसके लिए खास धंग से साब सफाई शुरू कर दी गई है शाजा और मुम्ताज की कबरों की पहली बार मैट पैक ट्रीटमेंट के जरीए सफाई की जा रही है ताकि उस पर एक भी दाग न दिखे 22 फरवरी तक ताज महल में मैट पैक और कैमिकल ट्रीटमेंट के सभी काम पूरे हो जाएंगे ट्रम्प के आने से पहले सभी तैयारिया पूरी हो जाएंगी लेकिन इस सब के भी उत्तर प्रोदेश के प्रशासन ने ट्रम्प की सुरक्षा टीम को जानकारी दी है कि उनकी गाड़ी ताज महल के पास नहीं जा पाएगी यूपी प्रशासन ने अमेरिकी सीक्रेट सर्विसिस से कहा है कि ताज महल के पास जाने के लिए डोनाल्ड ट्रम्प अपनी कार दीवीस्ट का इस्तेमाल नहीं कर पाएगे कार की बजाए डोनाल्ड ट्रम्प मेलानिया ट्रम्प किसी इवीकल से वहाँ पर जापाएंगे इन इवी वीकल के बारे में यूएस सिक्रेट सर्विसिस को जानकारी दी गई है और उन्हें जाचा भी जा चुका है ताज महल के पास नहीं जाएगी दबीस्त यूफी प्रशासन ने सुप्रेम कोट के आदेश का हवाला दिया सुप्रेम कोट के आदेश के मताबिक किसी भी अतिहासिक स्मारक के 500 मीटर के दाएरे में कोई गाड़ी नहीं जा सकती है ऐसा इसलिए किया गया ताकि परदूशन से इस मारक को नुपसान न पहुँचे इसी आदेश का हवाला दे कर उत्तर प्रदेश प्रसासन ने अमेरिकी सीकर्ट सर्थिस को गाड़ी न ले जाने की खबर दी है खास है टरंप की दबीस्ट डूनाल टरंप की आधिकारी गाड़ी दबीस्ट कोई आमकार नहीं है इस गार का नाम आंड लिमोजीन है जिससे 2018 में अमेरिकी राश्ट्पती के काफिले में शामिल किया गया था इस गाड़ी पर गोली, बम या रॉकेट किसी का भी असर नहीं होता है इसके अलावा आग का भी इस गाड़ी पर कोई असर नहीं पड़ सकता है इसके साथ ही आपको एक पुरानी जानकारी भी देते हैं अमेरिका के पूर राश्ट्पती बराक ओमामा जब नॉम्बर 2010 में भारत दोरे पर आये थी तब उन्होंने सुरक्षा वजहों से ताज महल का दीदार नहीं किया था हलाकि इस बार अमरिका के राश्ट्पती डोनाल्ड ट्रम्प और उनकी पत्नी मेलानिया ताज का दीदार करने आ रहे हैं और जिस तरह से तैयारिया की गई है वो ट्रम्प के लिए यादगार और शानदार होने वाली है ट्रम्प का भले ही ये पहला भारत दोरा हो लेकिन पुर्धान मंत्री मोदी के साथ उनके रिस्ते बहुत अच्छे हैं इसलिए ट्रम्प ने भी कहा था कि उन्हें मोदी पसंद है जिसका गवा हाउडी मोदी है अब बारी नमस्ते ट्रम्प की है आगे हम आपको मोदी और ट्रम्प की दोस्ती की कहानी सुनाएंगे क्योंकि ए वक्त था जब मोदी को अमेरिका जाने के लिए बीजा भी नहीं मिला था और जब मोदी पुर्धान मंत्री बनने के बाद अमेरिका पहुँचे तो वहां भी मोदी मोदी के नारे लगने लगे थे आधिकारिक तोर पर ट्रम्प पहली बार भारत आ रहे हैं और ये बुमकिन हो सका है प्रधान मंत्री नरंदर मोदी की वज़े से जब मोदी अमेरिका के हुस्टन में पहुचे थे तो हाउडी मोदी कारकरम में मोदी की धूम थी डोनल्ड ट्रम्प की मौदी मोदी के नारे लगे दोनों नेता हाथों बे हाथ डाल करके पहुचे थे इसके बाद में दोनों की दोस्ती लगातार गहरी होते गई और यहीं दोस्ती है जिसकी वज़े से ट्रम्प भारत दोरे पर आ रहे हैं भारत के परधान मंत्री नरेंदर मोदी और अमेरिका के रास्पती डानल्ड ट्रम्प का ये वो वीडियो है जिसे देखकर दुश्मन देश के सीने पर सांप जरूर लौटा था जबकि मोदी और ट्रम्प के लिए ये पल यादकार लमों में से एक है यूँ तो कई बार मोदी और ट्रम्प के बीच बाउंडिंग सोरदार दिखी है लेकिन जी सेवन समिट में इस तरहे दोनों का मिलना बहुत कुछ बया कर गया था आरा कि हूस्टन में आउडी मोदी कारकरम के वक्षर ट्रम्प के साथ उनकी गहरी दोस्ती देखने को मिली थी अब की बार ट्रम्प सरकार दो शक्ति शाली निताओं का एक मंच पर होना और एक दूसरे के लिए तारीफ करना कोई आम बात नहीं है खासकर उस वक्त जब सामने वाला सबसे शक्तिशाली देश का रास्टपती ट्रम्प और मोदी के बीच आलिया मुलाकास सितंबर में आउडी मोदी समिट के दौरान हुई थी ये पहली बार था जब अमेरिका का कोई रास्टपती भारतियस समुदाई की किसी रैली में शामिल हुआ था पचास हजार लोगों के बीच ट्रम्प ने कहा था कि मोदी सबसे भरोसिमन और अच्छे दोस्त है अमेरिका में 40 लाग भारतियों पर गर्व है रास्टपती ट्रम्प का इस तरहे मोदी और भारत की तरहे जुकाव कई मायनों में एहब और खास हो जाता है क्योंकि ये पूरी तुनिया जानती है कि ट्रम्प किसमे जास के है जब वो अपने पर आते हैं तो किसी की नहीं सुनते ऐसे में ट्रम का भारत में आना ये मोदी की दोस्ती का ही नतीजा है दोनों की दोस्ती कमाल की है ऐसा कभी नहीं हुआ जब दोनों देशों के रास्टा अध्यक्ष इस उत्सा और उल्ला से ना मिले हो जब दोनों मिले तुम्हरों सा और बढ़ गया दोनों की दोस्ती और गहरी हो गई बात सिर्फ सम्मान की नहीं है आदर की नहीं है बलकि एक दूसरे को समझने की है तब ही तो जब भी पाकिस्तान भारत के खलाफ रोते हुए अमेरिका के पास पहुंचता है तो हताश और निराश होकर वापस ही लौटता है बावजूदा वक्त में मोदी और ट्रम्प के बीच दोस्ती के ऐसी बायार बह रही है जिसके सामने कोई नहीं है हाथ में हाथ डाले इनकी दोस्ती, एनरजी, केमिस्ट्री को दुनिया देख रही है अमेरिका के हीूस्टन में हाउडी मोदी में क्या कुछ हुआ था जानदार स्वागत किया है, अब वारी भारत की है अमेरिका के राश्पती डॉनल्ड ट्रम्प पहली बार हिंदोस्तान आ रहे है इस दौरे में एहमदाबाद में उनका भव्य स्वागत होगा करीब एक लाग लोग राश्पती ट्रम्प का एहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में स्वागत करेंगे पिछले साल हूस्टन में अमेरिका ने कहा था कि हाउडी मोदी यानि आप कैसे हैं मोदी अब उसी तर्च पर एहमदाबाद कहेगा नमस्ते ट्रम्प तो मिस्टर प्रेजिटेन येंडिया में मोस्ट वेलकॉम पेरो रिपोर्ट आर नैन टी वी उत्तर परदेश उत्तरा खंड तो वेल्कम मिस्टर प्रेजिडेंट पर इस खास पिशकेश में अभी के लिए वसंतना है लेकिन देश प्रदेश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आपने रही आर्नाइटीवी के साथ